अब देखिए Laplace of cos A T क्या होता है, S upon S square plus A square. आपने आइलर्स की सहायता से इसको कर दिया, पीछे साइन के साथ इसी को लपेट दिया, ठीक है। लेकिन अगर हम मान लिया वहाँ भूल गए आप, बोले नहीं वो नहीं भूलेंगे, मान लिया भूल गए,
ऐसा मत बोला कर।
नहीं हो जाता है ना भाई। देखो ये है प्रोसीजर, ये तो हम भूल नहीं सकते, ये हम प्रोडक्ट लगाएंगे थोड़ा लेंदी जाएगा, लेकिन वो आइलर्स दिमाग से निकल गए, ठीक है। तो देखिए L of cos A T जब करेंगे तो अगर ध्यान से लाप्लास को पढ़ें तो ये एफ टी लिखा है ना, तो इसका इंटीग्रल क्या होगा, zero to infinity e to power minus S T into cos A T D T, ये होता है। अब प्रॉब्लम ये है कि भाई इसको इंटीग्रेट करो, प्रोडक्ट रूल लगाओ, जैसा कि हमने इंटर में पढ़ा है कि दोबारा ये आएगा, उसको, उसको यही मान यही कर देंगे हम। एक तो तरीका हमारे पास वो भी अडॉप्ट कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास एक फार्मूला है we know that, और जो we know that हम लिख रहे हैं ना, ये फार्मूला हमको भी नहीं याद है और आपको तो याद ही नहीं है, ठीक है, नहीं, नहीं याद है था ना। इंटीग्रल लिमिट ना लिखिएगा, integral e to power a x cos b x, e to power a x cos b x, हमने वहां क्या बताया था, e to power a x sine b x. क्या होता है फॉर्मूला जरा, e to power a x upon a square plus b square, यहां भी होता था और साइन के केस में भी होता था। ब्रैकेट में क्या होता है, a cos b x, a cos b x plus b sine, यहां प्लस होता है, बी साइन बी एक्स। अब देखो ध्यान से, अगर हम अपने इससे कंपेयर करेंगे नाउ, सो हमको एक चीज चाहिए जीरो टू इन्फिनिटी। अब आप ये नहीं कहना यहाँ लिमिट क्यों नहीं रखी, लिमिट रख देंगे तो यहाँ वैल्यू आ जाएगी, एक रिजल्ट आ जाएगा। Zero to infinity e to power minus S T cos A T D T. आपका जो एक्स वेरिएबल है ना, यहाँ पर टी वेरिएबल है, पहली बात तो देखिए यहाँ एक्स के साथ ए है, यहाँ माइनस टी है, यानी ए की जगह क्या रख देना है आपको, माइनस एस है ना, और बी की जगह क्या रख देना है, ए रख दो उठा करके। ए को रखेंगे माइनस एस, तो ऊपर आएगा माइनस एस टी आ जाएगा, नीचे ए स्क्वायर बोले तो एस स्क्वायर और बी स्क्वायर बोले तो ए स्क्वायर, ए ए बोले तो minus S cos A T, B plus T sine B T, sine A T. और लिमिट यहां नहीं रखेंगे, यहां कर्ली ब्रैकेट लगाएंगे और लिमिट हम बाहर लगाएंगे जीरो टू इन्फिनिटी।
वैसे तो इसका हमने पीछे साइन के साथ जो आइलर्स मेथड से बताया है, आप उसी मेथड से कर लेंगे, लेकिन कभी-कभी आइलर साहब दिमाग से स्लिप कर जाते हैं, तब के केस में ये है, क्योंकि ये रूल हमने, अच्छा ये अगर फॉर्मूला ना भी याद हो ना तब भी हम प्रोडक्ट रूल करके लग, लगा लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। सावधान, ये आपका एल ऑफ कॉस एटी चल रहा है ना, cos A T is equal to, सावधान, one upon S square plus A square तो बाहर कर दो, बड़ा सा ब्रैकेट लगा दो। देखिए टी को रखेंगे इन्फिनिटी, सावधान, तो यहाँ आएगा e to power minus infinity, अंदर क्या आएगा कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक मिनट, ये गलत लिख गया क्या, ये टी कहाँ से लिख दिया, ये क्या होगा, बी है ए होगा, तो ये जीरो आ जाएगी वैल्यू ना, तो यानी कि इन्फिनिटी रखने पूरा स्टेप कितना आ गया जीरो, फिर माइनस लगाएंगे, अब रखेंगे जीरो, सावधान, जीरो करोगे ये वन आएगा, तब यहाँ जीरो करोगे तो माइनस का एस आएगा क्योंकि कॉस जीरो का मान वन होता है, और यहाँ करोगे तो जीरो आएगी वैल्यू,
वन आ गया।
भाई ये वन होगा ना तो माइनस एस रहेगा ना, ये जो माइनस लगता है बाहर लगा दिया हमने, ठीक है। आप रख के देख लीजिएगा, बोले अच्छा हाँ हाँ पूरा पूरा क्वेश्चन लगाओ, हम काहे देख लेंगे, जो लिखोगे हम वही डिटो उतार देंगे, माइनस है तो, तो ठीक, प्लस है तो ठीक। सावधान, ब्रैकेट खोलोगे तो प्लस का एस आएगा, तो ये क्या आएगा, S upon S square plus A square, Laplace of cos A t हो गया। अब आपके क्वेश्चन में कॉस ए टी में टी चेंज हो सकता है, जैसे टी के रेस्पेक्ट में यहाँ इंटीग्रेट कर रहे हैं, कहीं एक्स आ गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, एक ही जगह कुछ भी हो सकता है, जैसे एक जगह फाइव आ गया तो S upon S square plus five square, वो रिजल्ट आएगा, मतलब डायरेक्ट आप रिजल्ट यहाँ पर लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पर आइलर्स वाला नहीं कर रहे हैं क्योंकि आइलर्स पीछे साइन के साथ हमने प्रूफ कर दिया है, तो उसको वहीं से कर लीजिएगा, ठीक, नोट करिए इसको।
अच्छा यहाँ पे अगर ऐसे।